Hello, standard second, subject English grammar, lesson number 18, the present continuous tense. इस एक्सरसाइज में हम करेंगे making ING forms of verbs. उससे पहले मैं फिर से आपको एक बार बता दूँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस क्या है। तो कंटिन्यूअस टेंस मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस मीन्स हम जो एक्शन कर रहे होते हैं वो अब अभी के समय में चालू ही होता है, है ना। जैसे कि मैंने ये अच्छा सा एग्जाम्पल आपको दिया था कि जैसे कि मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ, तो पढ़ाना क्या है, ये एक्शन हुआ ना। पढ़ाना क्या हुआ, एक्शन हुआ, यानी कि टीच। पढ़ाने को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, टीच। तो टीच का क्या होगा, पढ़ाना मेरा चालू ही है तो हो गया टीचिंग। ठीक है, जाना चालू ही है तो क्या हुआ, गोइंग। उस तरीके से, ठीक है। तो उसमें हमको क्या करना पड़ता है, making ING form of verbs. अब इधर हमारी जो एक एक्सरसाइज है वो है simply add ING to the end of the action verbs given below. अब एक्शन वर्ब्स कौन से हैं, ये सारे जो है वो है एक्शन वर्ब। उनके पीछे हमको लगाना है सिर्फ आईएनजी। क्या लगाना है, आईएनजी। तो इससे ये होगा कि जो एक्शन है वो चालू ही है। प्ले यानी कि खेलना, तो प्लेइंग क्या हुआ, खेलना अभी चालू ही है, वो होगा, है ना। समझ में आ रहा है ना। तो जब भी आईएनजी फॉर्म आपको ऐसा दिखे, ठीक है, जब भी भी आपको एक्शन वर्ब के साथ ऐसा आईएनजी दिखाई दे तो आप समझना कि वो एक्शन अभी चालू ही है। इधर प्ले है, प्ले यानी कि खेलना। अब प्लेइंग लिखा हुआ होगा तो आप ये समझना कि खेलना अभी चालू ही है। सिंग यानी कि गाना, इधर आईएनजी लगा दिया, सिंग बाद में आईएनजी, क्योंकि हमको इस वर्ब में क्या ऐड करना है, आईएनजी ऐड करना है एक्शन वर्ब में। तो सिंगिंग यानी कि गाना अभी चालू ही है। फिर क्या है ये, जंप। जंप के पीछे हमको क्या लगाना है, आईएनजी, तो लगा दिया तो हो गया जंपिंग, यानी कि कूदना अभी चालू ही है। जब भी आपको ऐसा लास्ट में आईएनजी दिखे तो आप समझ जाना कि वो एक्शन अभी चालू ही है।
जैसे कि टेल, टेल के पीछे क्या लगाना है? आईएनजी, तो क्या बन गया? टेलिंग, यानी टेल यानी कि कहना, कहना अभी चालू ही है। फिर है फ्लाई यानी कि उड़ना, फ्लाई के पीछे क्या लगाना है? आईएनजी, फ्लाइंग यानी कि उड़ना चालू ही है। क्यों उड़ना चालू ही है? क्योंकि पीछे क्या लगा है? आईएनजी। गो, जाओ, गोइंग यानी कि जाना अभी चालू ही है। स्लीप, सोना, स्लीप के पीछे क्या लगाया है? आईएनजी, तो स्लीपिंग। ठीक है, अब मैं सिर्फ इतना ही बोलूंगी, स्लीप, स्लीपिंग। अब आप समझ जाइएगा कि आईएनजी मीन्स वो काम अभी चालू ही है, वो एक्शन वर्ब अभी चालू ही है, चल ही रहा है। वही होता है present continuous tense. Read, reading, eat, eating, speak, speaking, sell, selling, buy, buying. फिर से सेवन से हम फिर से देख रहे हैं। स्लीप, स्लीप यानी कि सोना, तो स्लीपिंग, सोना अभी चालू ही है। फिर आएगा रीड यानी कि पढ़ना, रीडिंग यानी कि पढ़ना अभी चालू ही है। ईट खाना, ईटिंग तो खाना अभी चालू ही है। स्पीक बोलना, स्पीकिंग तो बोलना अभी चालू ही है। जैसे मैं अभी, मैं भी बोल रही हूँ तो I am speaking यानी कि मेरा बोलना अभी चालू ही है। सेल बेचना, सेलिंग यानी कि बेचना अभी चालू ही है। बाय खरीदना, बाइंग यानी कि खरीदना अभी चालू ही है। आपको ये याद रखना है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस मीन्स हम जो एक्शन कर रहे हैं होते हैं, और एक्शन कौन कौन से हैं? सारे आगे, सोना, उठना, बैठना, चलना, जंप करना, लिखना, पढ़ना, है ना, वो सारे एक्शन वर्ड अगर उसके पीछे हम आईएनजी लगा देंगे तो वो हो जाएगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का वर्ब, है ना।
तो ये आप अच्छे से ये ट्वेल्व जो है इधर तक वन टू ट्वेल्व तक आप लर्न करोगे और आपको आ जाने चाहिए। ये सारे वर्ब आप रफ नोटबुक में लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। किसमें लिखेंगे? रफ नोटबुक में। Okay, thank you students.